Hi friends, मैं चंदन स्वागत करता हूं आपका Technical gyan sikhte raho यूट्यूब चैनल पे। इस video में मैं आपको बताऊंगा कि Samsung mobile ke my files, जिसको कई लोग फाइल मैनेजर भी बोलते हैं, तो my files में recycle bin को कैसे ऑफ करें, कैसे बंद करें। फ्रेंड्स, होता क्या है कि जब भी आप अपने Samsung mobile का माई फाइल से कुछ भी आप फाइल को जब आप डिलीट करते हैं तो डिलीट करते टाइम आपको मूव टू recycle bin का ऑप्शन आता है और जब मूव टू recycle bin के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से आपको लगता है कि डिलीट हो चुका है, लेकिन ये recycle bin में चला जाता है। जैसे मैं recycle bin को ओपन करता हूँ तो देख सकते हैं ये recycle bin में आया हुआ है। तो अगर जो आप चाहते हैं कि हम माई फाइल से कुछ भी फाइल को डिलीट करें तो वो परमानेंटली डिलीट हो जाए, वो recycle bin में नहीं जाए, मूव टू recycle bin करने का ऑप्शन नहीं आए, तो उसको आप कैसे recycle bin को ऑफ कर सकते हैं, इस video में मैं आपको यही बताऊँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो उसके लिए आप अपने Samsung mobile का my files को ओपन कर लीजिए और उसके बाद ऊपर साइड राइट साइड कोने तरफ आप इस थ्री डॉट पर क्लिक करिए और उसके बाद आप यहाँ सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद आपको यहाँ recycle bin का ऑप्शन मिलेगा। तो ये सेटिंग अभी ऑन है, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ टर्न ऑफ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो ये recycle bin सेटिंग जो है वो ऑफ हो जाएगा और उसके बाद माई फाइल से कुछ भी फाइल को आप डिलीट करेंगे तो आपको मूव टू recycle bin का ऑप्शन नहीं आएगा, आपको डिलीट का ऑप्शन मिलेगा और डिलीट हो जाएगा परमानेंटली। तो इस तरह से आप Samsung mobile ke my files में recycle bin को ऑफ कर सकते हैं।